दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपसे एक अद्भुत शुक्र पर्वत की असलियत, हकीकत आपके सामने प्रकट कर रहा हूँ। बहुत ही शुभ है और शुक्र के गुणों को प्रतिबिंबित कर रही है। और मैंने सारा फोकस केवल शुक्र पर्वत पर ही किया है। तो सबसे पहले जीवन रेखा को देखिए। जीवन रेखा स्पष्ट, निर्दोष और खूब गोलाई लिए हुए मणिबंध के पास जाते हुए पूरे शुक्र पर्वत को घेर रही है और शुक्र पर्वत को ज़्यादा विस्तार ही दे रही है। ऐसे में इस शुक्र पर्वत पर रंग देखिए, हल्का गुलाबी, द बेस्ट. ऐसे जातक संपन्न तो होते ही हैं, उदार हृदय भी होते हैं, परोपकारी भी होते हैं। ऐसे में जो आपका शुक्र पर्वत है वो ना तो डिप्रेस्ड हो, ना एक बॉल की तरह से ओवर डेवलप्ड हो जाए, बस सामान्य वेल डेवलप्ड हो, ऐसा दिख भी रहा है। लेकिन हथेली पर ना, शुक्र पर्वत पर एक चमक देखिए, एक खास चमक, एक लाइवनेस जो शुक्र पर्वत को बहुत ही शुभ बना रही है। और खास बात, ये शुक्र पर्वत पर कोई दोष भी नहीं है, कोई अशुभता भी नहीं है, कोई नेगेटिव साइन भी नहीं है। अपने आप में बहुत बड़ी बात।
अब ध्यान रखना, ये शुक्र पर्वत जातक की ज़िंदगी पर किस तरह से प्रभाव डालता है। आइए देखते हैं कि जिस व्यक्ति की हथेली में ऐसा शुक्र पर्वत हो, पहली बात, वह बहुत सुंदर और आकर्षक होता है। व्यक्तित्व प्रभावशाली, आकर्षक, एक चुंबक की तरह से लोगों को अपनी ओर आकृष्ट करता है और सफल भी हो जाता है। ऐसा जातक अति सुंदर, अति आकर्षक, चेहरे के फीचर्स बहुत शार्प, चाहे वो नाक है, आँखें हैं, बहुत ही आकर्षक चेहरा। एक शब्द में कहा जाए तो ऐसा व्यक्ति सुदर्शन व्यक्तित्व का धनी होता है, बुद्धिमान भी होता है, चतुर भी होता है, कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी विचलित नहीं होता। और खास बात, ऐसे जातकों के पास धन अपने आप चलकर इनके पास खिंचा चला आता है। बहुत करम कम परिश्रम करने पर भी ये लोगों के पास आय के एक से अधिक स्रोत होते हैं। और खास बात, जीवन भर वाहन सुख बना रहता है। बड़े बड़े आलीशान घरों में रहते हैं। सजने संवरने का बड़ा शौक होता है। सुख सुविधाओं पर बहुत ज़ोर देते हैं। और ऐसे लोग देश में नहीं, विदेश में भी सम्मानित होते हैं। एक शब्द में कहा जाए तो ऐसे जातक कलाकार होते हैं। किसी भी विद्या में, चाहे वो काव्य है, संगीत, नृत्य, अभिनय, इन क्षेत्रों में उनको खूब प्रसिद्धि प्राप्त होती है, खूब धन प्राप्त होता है। ज़िंदगी में खूब विलासिता और ग्लैमर होता है।
इनके पास कोई ना कोई कला अवश्य होती है, जिसमें ये पूर्ण सफलता प्राप्त करके ही रहते हैं। फिर रिपीट कर रहा हूँ, उदार होते हैं, परोपकारी भी होते हैं, और जहाँ तक सुख सुविधाओं की बात है वो तो अपार। और ये हथेली पर दिखाई भी दे रहा है कि जो अंगूठे के बेल से निकलकर ये लंबी लंबी मोटी मोटी स्पष्ट रेखाएं जीवन रेखा की तरफ आगे बढ़ रही हैं, जातक के जीवन को लग्जीरियस बनाती हैं। जातक के पास सब सुख भोग। ऐसे लोगों की हैंड राइटिंग भी अक्सर अच्छी होती है। ऐसे लोग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी रुचि रखते हैं। सजने संवरने का शौक होता है, अपने आप को प्रेजेंट करने में भी बड़े अच्छे होते हैं। अच्छे ढंग से अपने आप को व्यवस्थित रूप से, सुंदर रूप से औरों के सामने प्रकट करते हैं। एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट, इन लोगों को गर्मी रास नहीं आती। शुक्र है ना, भोगों का राजा, ये गर्म पर्वत है, इसमें अग्नि तत्व प्रधान होता है, इसलिए इन लोगों को गर्मी पसंद नहीं, बहुत पसीना आता है। उसके मुकाबले सर्दी में ये कंफर्टेबल महसूस करते हैं। कुल मिलाकर शुक्र से संबंधित जो भी सुख सुविधाएं, संपन्नता जो होनी चाहिए वो सब ऐसे जातकों में होती हैं जिनका शुक्र पर्वत इतना व्यवस्थित और शुभ हो। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।